Hi good evening. Good evening इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये रात का डिनर था। पाव भाजी डिनर में ही मैंने बनाया था।
अब क्या लेकर आते हैं, एकदम साथ में बैठते हैं खाने।
अलग से मैं कोई स्नैक बना के वापस से खाना नहीं बनाती हूँ। तीन लोग ही तो हम लोग हैं और बस जो स्नैक में बना वही हम लोग खा भी लेते हैं। आई I mean mean, थोड़ा लेट ही ऐसे बनाती हूँ एज सच कि डिनर में यूज़ हो जाए। तो ये पाव भाजी थी। पाव भाजी की सब्जियाँ बीन्स, शिमला मिर्च, गाजर और उसके बाद बंद गोभी, फूल गोभी, बीट और आलू। तो ये देखिए मैंने गाजर, बीट और हरी सब्जियों की क्वांटिटी जो है वो मैंने ज़्यादा रखी है और आलू कम है। ये है छः बड़े बड़े प्याज, लाल मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग लें आप, और ये सात बड़े बड़े टमाटर थे और सिर्फ लहसुन, क्योंकि थोड़ी खट्टी खट्टी सी होती है ना पाव भाजी। तो उसके बाद सब्जियों को अच्छे से धोकर मैंने कुकर में बॉयल होने के लिए रख दिया था। तो ये थोड़ी गल जाती हैं, उसके बाद मैं ढक्कन लगाती हूँ। और उसके बाद जो प्याज मैंने धुल कर रखा था ना, उसे चॉपर में चॉप करके मैं रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ। ये बटर नहीं है, ठीक है। इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो पाव भाजी बहुत बहुत जल्दी बन जाएगी और बहुत ही मतलब सिंपल तरीके से बनाती हूँ मैं। मैं कोई बहुत तामझाम नहीं करती हूँ और बहुत सिंपल तरीके से बनाती हूँ, बहुत जल्दी बन जाती है। तो यही है, वो छः प्याज को मैंने अच्छे से बारीक चॉप करके रिफाइंड में मैं इस तरह से फिर भूनने लगती हूँ। प्याज को मीडियम आंच पे ही भूनती हूँ, प्याज को जलाना नहीं है, गलाना है। तो अच्छे से प्याज भून रही हूँ मैं धीमे धीमे आँच पर, ये देखिए। और प्याज अच्छे से भून जाने के बाद फिर वो जो टमाटर, लहसुन और लाल मिर्च थी ना, मैं पाव भाजी में लाल मिर्च पीसती हूँ क्योंकि मुझे कलर थोड़ा चाहिए होता है अच्छा सा, तो मैं वो भूनती हूँ। तो ये देखिए वही है ये। और उसका पेस्ट फिर मैंने डाल दिया और पेस्ट डालने के बाद फिर ऐसे प्याज में मिक्स करती हूँ। और प्याज में मिक्स करने के बाद फिर आप ये डाल देंगे, मसाले डाल लेंगे, मसालों की शुरुआत होगी। तो सबसे पहले डालेंगे हल्दी और पूरी सब्जी और भाजी जो आपकी रेडी होना है ना, उस उसके अकॉर्डिंग, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप डालें नमक। टमाटर के बाद मैं नमक डाल देती हूँ क्योंकि आ, मतलब जल्दी से भून जाता है। और ये मैंने डाला दो चम्मच भर के पाव भाजी मसाला। और ये पाव भाजी मसाला मैं एवरेस्ट का ही यूज़ करती हूँ और किसी ब्रांड के मसाले से मैं इतनी टेस्टी मैंने पाव भाजी कभी नहीं बनाई है जितना मतलब इस ये से बनता है, एवरेस्ट के पाव भाजी मसाला से बनता है। तो उसके बाद फिर ये मैं डाल दूँगी मटर अच्छे से। जब देखिए आधे मसाले पक गए हैं उसके बाद मैं मटर डालती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़े मटर खड़े खड़े से रहते हैं तो अच्छे लगते हैं किसी भी सब्ज़ी में या किसी भी चीज़ में मुझे मटर अच्छे लगते हैं। मटर छेमी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो फिर डाल देंगे मटर और फिर मटर डाल के भी मसालों को ढक ढक के ढक ढक के अच्छे से मैं भूनती हूँ ताकि मसाले अच्छे से भून जाए। और ये देखिए पूरा मसाला भून गया है, ऑयल सेपरेट होने लगा है। फिर सब्जियाँ उबल गई थी तो उसे मैंने मैश कर लिया था। पाव भाजी में तो सब्जियाँ मैश करते हैं। एक दो <laughs> आलू और बीट थोड़े खड़े रह गए थे, लेकिन फिर उसके बाद सब्जियों को डाल दिया। सब्जियों को डालकर फिर अच्छे से तेज़ आँच करके फिर मैं अच्छे से पकाती हूँ अच्छे से, और थोड़ा पानी डालती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे पानी, थोड़ा पानी डालेंगे। और उसके बाद ये देखिए जब सब्ज़ी रेडी हो गई तो मैंने डाल दी ताज़ी धनिया की पत्तियाँ ढेर सारी <laughs> क्योंकि धनिया की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। इस टाइम पे तो बहुत फ्रेश फ्रेश सारी सब्जियाँ मिलती हैं। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, फिर उसके बाद इसे ढक देंगे। जब मैं ढक्कन लगाने लगती हूँ तो ये कढ़ाई इतनी भर जाती है कि ढक्कन थोड़ा छोटा होता है, फिर बाद में दूसरा ढक्कन मैं लगा देती हूँ। उसके बाद ये देखिए आ जाता है मेरा बेटा। <laughs> इससे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ये देख रहा है कि भाजी रेडी है तो बस बस शुरू हो जाता है। उसके बाद मैं ऐसे बोलती हूँ कि चलो तुम्हारा तुम पाव सेको, पाव सेकना तुम्हारा काम है। तो <laughs> बस जैसे ही पैकेट खोलता है फिर मैं बोलती हूँ कि अच्छा रहने दो, मैं सेक देती हूँ। उसके बाद फिर क्योंकि इसे मतलब भूख लग गई थी और टाइम भी काफ़ी हो गया था, नौ बज गए थे। तो फिर पाव को मैं सेक रही हूँ घी में। तो ये देखिए बड़े बड़े बर्गर वाले पाव ये लेकर आ गए थे और बस उसी तरह से घी में अच्छे से सेक लेते हैं गर्मा गर्म बढ़िया से और कुरकुरा सा बढ़िया से सेक कर और फिर उसे देती हूँ मैं खाने को। तो स्टार्टिंग में आपने देखा ही कि कैसे दिया मैंने, प्लेट में निकाल दी थी भाजी और उसके बाद फिर उस पर डाल दिया बटर और साथ में ये गर्मा गर्म आप पाव सेक कर दे दें, भाजी भी गर्मा गर्म थी और प्याज रख दी साथ में थोड़े कटे हुए प्याज और नींबू। पाव भाजी बस इतना ही तो सर्व होता है ना, प्याज, नींबू, भाजी और पाव। उसके बाद आराम से इतनी इतनी टेस्टी बनी थी ना, मैं क्या बताऊँ, बहुत टेस्टी बनी थी। <laughs> बस फिर आराम से दोनों माँ बेटे हम लोग बैठ जाते हैं खाने के लिए और खा खाते खाते फिर हम लोग बात भी करते रहते हैं। अपना जो भी हम लोगों का रहता है, ये अपनी पढ़ाई की बात करता है, फिर मैं दिन भर घर में मैंने क्या किया ये मैं <laughs> कर रही थी, तो यही हम लोग बातचीत कर रहे थे अपना। और <laughs> अपना अच्छा लगता है जब मतलब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो थोड़ा बातचीत करने में बहुत अच्छा लगता है। और बस इसी तरह से देखिए अब उसका खाना हो भी गया और मेरा भी शुरू ही हुआ है कि बैठकर हम लोग खा रहे हैं। तो वो बोलता है कि मम्मा मैं और ले लूँगा, तो मैंने बोला हाँ तवे पे मैंने रखा हुआ है। फिर मैंने पूछा कैसा बना है बताओ, तो वो बता रहा है कि अच्छा बना है। और फिर ये आ जाती है दूसरे दिन की मॉर्निंग। तो यहाँ मैं दूसरे दिन मॉर्निंग क्या मैं बोलूँ, ये दोपहर के बारह बज गए थे। मेरी तबीयत एक्चुअली थोड़ी बिगड़ गई थी। तो ये मैं पी रही थी यहाँ दूध और हॉर्लिक्स, नहीं दूध बॉर्नविटा और साथ में बिस्किट खा रही थी मैं। तो उस समय तक मैंने कुछ खाया ही नहीं था, दो तीन बार ही उठाया, उसके बाद मैं उठी हूँ। और उठने के बाद फिर पहले मैंने ब्रश वगैरह करके फिर मैं दूध और ये लेती हूँ बिस्किट दूध बॉर्नविटा के साथ में। फिर थोड़ा ठीक लगता है तो फिर घर की सफाई में लग जाती हूँ। और उसके बाद फिर गई सफाई कर रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि <laughs> फ़ोन चालू है या बंद है, मेरे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था क्योंकि मैं रिकॉर्ड कर रही थी ना उस टाइम पे, तो मेरे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था, तो मैं देख रही थी। और बेटा भी था तो बेटा से बात भी कर रही थी साथ साथ, वो बेड पे बैठा हुआ था पीछे से। तो उसके बाद फिर मैं सफाई में अपने लग जाती हूँ। सफाई करते करते फिर बात हम लोग करते रहते हैं और दूसरा दिन भी इसी तरह से फिर चलता है हमारा। और इतना इतना ज़्यादा मतलब मैं उसे बोल रही थी कि ये लोग इतना ज़्यादा ठक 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 की आवाज़ जो पीछे काम हो रहा है हमारा मॉडिफिकेशन का, तो वो बोल रहा है कि हाँ मम्मी बहुत ज़्यादा दिन दिन का हमारा चैन एकदम बहुत ज़्यादा ये हो गया है।
और मतलब आराम ही नहीं मिलता और गंदे भी वे लोग कर देते हैं बाहर से जब रेती बालू वगैरह डालते हैं तो। तो इतना ज़्यादा परेशान हम लोग जाते वही मैं सफाई कर रही हूँ। और देखिए मेरी हालत, मैंने मैं क्या बोलूँ, मैं ऐसी लग रही थी, मैं क्या बताऊँ, मुझे मेरा कुछ करने का मन नहीं कर रहा था, उठने का मन नहीं कर रहा था। मैं बारह बजे के बाद उठती ही हूँ और उसके बाद फिर दूध वगैरह लेने के बाद मुझे जब थोड़ा सा आराम लगता है तब जाके मैं आप सफाई शुरू करती हूँ घर की। तो ये तो है कि चलो बेटा भी बड़ा है और फिर हस्बैंड भी थे घर पे, तो और ये है कि मैं घर में रह घर में रहेगा तो मैं जहाँ जहाँ घूमती रहती हूँ, ये साथ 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 फिर घूमते रहेगा, बात करते ही रहता है बेटा मुझसे और इससे मेरी बातचीत चालू रहती है और फिर मैं अपना काम करती रहती हूँ और <laughs> उसे देखते रहती हूँ। वो बार बार बोलता है बोलता है कि मम्मा, और उसकी तरफ ना देखो तो मम्मा इधर देखो तो, मम्मा इधर देखो तो, मम्मा इधर सुनो तो, इस तरह से करता रहता है बात। तो बस वही है उसका, उसकी सुनते रहो, वो उस तरह से बात करता है। तो वो देखिए मिरर में दिख रहा है ना <laughs> हमारी रजाइयाँ जो हम समेट के रखे हुए हैं, वो दिख रहा है ना हम लोगों ने तो समेटा था उस दिन, इन्होंने ही समेटा था, मैंने नहीं समेटा था। और फिर आज मैं झाड़ू लगाते हुए सारे कचरे को बालकनी में लेके जाती हूँ और फिर वहाँ से मैं निकालती हूँ। तो ये देखिए हमारी बालकनी में धूप बहुत अच्छी आती है, बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, लेकिन धूप में मैं बैठती नहीं हूँ, मैं बहुत कम बैठती हूँ धूप में, मुझे धूप उतनी अच्छी नहीं लगती। हालांकि धूप सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पर मुझे धूप उतनी अच्छी लगती नहीं है। उसके बाद मैं लगाने लगती हूँ पोछा। तो पोछा लगाए बिना मन सच में नहीं मानता है, कितनी भी तबीयत ख़राब हो कुछ भी हो। तो ज़्यादातर बेटा ही वीडियो रिकॉर्ड कर दिया था, वो साथ साथ लेकर कर रहा था, तो वही रिकॉर्ड कर रहा था, मैं बता रही हूँ आप लोगों को। तो वही है, मतलब वो कर दे रहा था कि हाँ मम्मी मैं कर देता हूँ, क्योंकि मेरा मन नहीं कर रहा था करने का, लेकिन व्लॉग करना भी था। तो फिर बोलता है कि अच्छा मैं कर देता हूँ, तुम काम करो। तो फिर मैं एक ही रूम का मैं रिकॉर्ड कर पाई, दूसरे रूम का तो मुझसे हुआ ही नहीं। और वही पोछा है जो मैं यूज़ कर रही हूँ। तो जो मतलब इसके साथ का सेट था ना, वो तो खैर बड़ा था। देखिए मैं कितनी मोटी हो गई हूँ, मेरी प्लीज़ मेरे मोटापे को <laughs> अवॉइड करिएगा, ज़्यादा मुझे बोलिएगा नहीं। <laughs> तो, तो लेकिन इसका इसकी हैंडल इतनी छोटी है ना, इतनी छोटी है ना, मैं क्या बताऊँ। मैं सोच रही थी कि नया सेट ही ले लूँ, क्योंकि इसका हैंडल बहुत छोटा है। बस एक रूम की ही सफाई मैं दिखा पाती हूँ, किया तो पूरे घर का था और एक रूम की सफाई दिखा पाती हूँ। तो चलिए, वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.